और वैसे एक देश की महान साइंटिस्ट डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का स्टेटमेंट, मोटिवेशनल स्टेटमेंट है बच्चों, इस देश के सबसे अच्छे दिमाग क्लास की लास्ट बेंच पर मिल सकते हैं। तो ये बहुत बढ़िया राष्ट्रपति रह चुके हैं, आप सभी को पता है, भारत के सबसे अच्छे राष्ट्रपति में से एक थे। और आप सभी जानते हैं कि देश के महान साइंटिस्ट तो थे ही, और इन्होंने India में मिसाइल भी खोजा था, इनको भारत का मिसाइल मैन भी कहा जाता है। और आप सभी को पता है Safalta, Safalta.com के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी को हर कंपटीशन के बारे में यहाँ पर मिल सकता है। अभी लेटेस्ट में Safalta ने स्टार्ट किया है नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ का भी। और इसके अलावा बच्चे साइंस आर्ट्स के स्ट्रीम के प्रैक्टिस बैचेज स्टार्ट हुए हैं। बाकी आपको पता हो नीट और जेई का भी बैच यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है आज से, यानी एक नवंबर से। बाकी कंपटीशन का वनडे एग्जाम का सारे लगभग यहाँ कराया जाता है, आप सभी जानते हैं। और Safalta के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोग सीटेट के लिए आए हैं, तो I think हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास इसी विचार के साथ स्टार्ट करेंगे कि अगर कोई मेहनत करे तो सफलता अवश्य मिल सकती है। भगवान भी उसी का भला करता है जो खुद का भला करता है। तो एक बार फिर मैं एस के YADAV आप सभी का स्वागत करता हूं और फिर क्लास को स्टार्ट करता हूं। वैसे तो आपको एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में जो पहला और बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह हड़प्पन कल्चर, या इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन भी कहा जाता है, यानी हड़प्पा सभ्यता अथवा सिंधु घाटी की सभ्यता। तो भारत में यह सभ्यता 2500 बीसी से यानी 2500 बीसी से लेकर 1750 बीसी तक चला था। और यह सभ्यता मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया आज का इराक है। सो बच्चों, मेसोपोटामिया के समकालीन थी। मेसोपोटामिया यानी दो नदियों के बीच का भाग, middle part of two rivers, तो उसकी समकालीन सभ्यता थी। और हमारी हिंदुस्तान की हड़प्पा सभ्यता, यह सभ्यता मेसोपोटामिया इराक के साथ सबसे अधिक व्यापार किया करती थी। तो I think आप सभी लोग आ चुके हैं। नीलम वेदी सर जी अभी शुरू हुई है क्लास। बिल्कुल बच्चे नीलम अभी तत्काल स्टार्ट किए हैं, ज्यादा लंबा समय नहीं हुआ, जस्ट हम इंट्रोडक्शन दे रहे हैं।
एक टॉपिक है सैन्य एग्रीकल्चर। हेलो हेलो बच्चे, हेलो। तो सिंधु सभ्यता के बारे में थोड़ा सा भी स्टार्ट किए हैं। अच्छा, इससे पहले हमने कुछ मोटिवेशनल बातें बताई थी। आ, सौम्या गौर, गुड आफ्टरनून बच्चे, आ, कैसे हैं आप सभी लोग? तो थोड़ा सा अभी सिंधु सभ्यता के बारे में हमने स्टार्ट किए हैं, जरा सा, ज्यादा नहीं स्टार्ट किए हैं। तो I think आप इस बात को समझ रहे हैं। तो चलें हम आपको क्लास स्टार्ट कर देते हैं और क्लास स्टार्ट करने के लिए हम आपको पहला टॉपिक सिंधु सभ्यता के बारे में बता रहे हैं। सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। आप शायद पढ़े हों, सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा गया है। और सिंधु सभ्यता में हड़प्पा पहला प्लेस था बच्चों जिसकी खुदाई सबसे पहले हुआ था, इसलिए इसका नाम हड़प्पा सभ्यता पड़ गया। बाद में मोहनजोदड़ो नामक स्थल का पता चला तो यह कहा गया कि सिंधु सभ्यता केवल हड़प्पा तक सीमित नहीं थी, बल्कि यह सभ्यता काफी दूर तक फैली थी, इसलिए इसका नाम बाद में इंडस वैली सिविलाइजेशन रखा गया था। तो हम कुछ क्वेश्चन इस टॉपिक पर लाए हैं, चलिए हम उस क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करते हैं। ठीक है बच्चों, तो let us start इस उम्मीद के साथ कि हम सभी अच्छा करेंगे। तो आइए बच्चों, हम आपको लिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ और आपको बताते हैं, क्वेश्चन की तरफ लेकर चलते हैं और कुछ क्वेश्चन आपको हम बताएंगे और जिसमें से आप तमाम चीजें कर सकते हैं। तो बच्चों आपके सामने ये पहला क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं, most recognised period of Harappan civilization is. पहला क्वेश्चन अगर आप देखें, फर्स्ट क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन कह रहा the most recognised period, यानी हड़प्पा सभ्यता का सर्वमान्य तिथि क्या है? हड़प्पा सभ्यता का सर्वमान्य तिथि क्या है? ऑप्शन आप देखें, ऑप्शन बच्चों ए में दिया है 2800 से लेकर 2000 बीसी तक का, बी में दिया है 2500 से 1750 बीसी का, सी में दिया है 3500 बीसी से 1800 बीसी तक का। तो आप सभी लोग जानते हैं कि सिंधु सभ्यता का जो टाइमिंग दिया गया है वह बी पार्ट है, यानी बी पार्ट करेक्ट आंसर है। 2500 बीसी से लेकर 1750 बीसी तक का यह सबसे अधिक मान्यता प्राप्त डेट है। और वैसे आप जानते हैं अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग राय हैं।
कुछ लोग कहते हैं कि 3000 बीसी से लेकर 2000 बीसी तक था। कुछ का मानना है कि 2500 बीसी से लेकर 1500 बीसी तक था। और आप सभी जानते हैं बच्चों, सिंधु सभ्यता में सर्वमान्य डेट जो एनसीईआरटी वगैरह में भी है 2500 बीसी से लेकर 1750 बीसी तक का है। ठीक है, I think आप सभी के आंसर्स करेक्ट होंगे सिंधु सभ्यता के बारे में। तो इस तरह से हम आपको आगे की तरफ बताते रहेंगे। अगला क्वेश्चन आप देखें, आपके स्क्रीन पर है बच्चों, सिंधु घाटी सभ्यता किसकी समकालीन सभ्यता थी? Indus valley civilization was not contemporary of which of the following civilization? यानी सिंधु घाटी की सभ्यता किसकी समकालीन सभ्यता नहीं थी? तो ऑप्शन दिया बच्चों देखें, ए में दिया है इजिप्शियन, इजिप्शियन सिविलाइजेशन, बी में दिया है मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, सी में दिया है चाइनीज सिविलाइजेशन और डी में दिया है ग्रीक सिविलाइजेशन। तो सिंधु सभ्यता किसकी समकालीन नहीं थी, या सिंधु सभ्यता के समय में निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता नहीं थी? तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि आप सभी बता भी रहे हैं, डी पार्ट आंसर इसका करेक्ट होगा, यानी डी पार्ट जो है यूनान की सभ्यता। यह बच्चों यूनान की जो सभ्यता थी यह बाद में आई थी। सौम्या गौर, नीलम वेदी, ओके बच्चों सभी लोग सही आंसर बता रहे हैं और वाह वेरी नाइस नीलम बेदी, सभी लोग अच्छे आंसर्स बता रहे हैं, very good. Saini agriculture D, हाँ बच्चों डी पार्ट करेक्ट है। अब चलिए इसके पीछे का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा बता देते हैं आपको। इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है बच्चों, देखिए हमने आपको बताया विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता। अब आप देखिए विश्व की सबसे ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन ना इस मिस्र की सभ्यता है। यह सभ्यता जो इसको मिस्र की सभ्यता कहते हैं, यह सबसे पुरानी सभ्यता है। ऊपर लिखा भी है हिंदी में, मिस्र की सभ्यता विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता है। और आप जानते हैं मेसोपोटामिया की सभ्यता यह दजला और फरात दो नदियों के तट पर आया था। दजला एवं फरात दो नदियों के तट पर था और यह सिंधु सभ्यता की समकालीन है। तो पहले नंबर पर मिस्र की सभ्यता थी, विश्व की सबसे पुरानी। दूसरे नंबर पर मेसोपोटामिया की सभ्यता थी बच्चों, और तीसरे नंबर पर अगर आप देखें तो चीन की सभ्यता थी।
और चौथे नंबर पर अगर आप देखें तो हमारी सिंधु सभ्यता थी, जिसके बारे में क्वेश्चन है। इंडस वैली सिविलाइजेशन यह चौथी सबसे पुरानी सभ्यता थी। ठीक है? अगर आपसे पूछ लिया जाए कि which among the following was the oldest civilization कौन सी सबसे पुरानी सभ्यता थी? तो मिस्र की सभ्यता नील नदी के तट पर आई थी। यह दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता थी। दूसरी सबसे पुरानी अगर पूछें तो मेसोपोटामिया। मेसोपोटामिया को बच्चों बेबीलोनिया की सभ्यता भी कहते हैं। बेबीलोनिया की सभ्यता भी कहा जाता है। और तीसरी सबसे पुरानी चीन की सभ्यता थी। ह्वांगहो नदी पर आई थी। भारत की सभ्यता जो सिंधु सभ्यता थी, ये अलग अलग प्लेस तमाम स्थलों पर आई थी। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा बच्चों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखें, आपकी स्क्रीन पर है। To what extent was the Indus Valley civilization extended यानी सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक फैली थी, ये आपको बताना है। सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक फैली थी? ऑप्शन देखें, पंजाब, पहले ए में दिया हुआ है, कौन सा ऑप्शन है? ए वाले में देखें, पंजाब, दिल्ली, जम्मू एंड कश्मीर में। बी में दिया बच्चों राजस्थान, बिहार, बंगाल, उड़ीसा में। सी में दिया है पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उड़ीसा और बंगाल में। और डी में दिया है बच्चों पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध, बलूचिस्तान। तो I think आप सभी लोग आंसर अच्छा बता रहे हैं, सभी लोगों का आंसर सही आ रहा है। तो बच्चों I think सब लोगों का बहुत बढ़िया आंसर आप लोग कर रहे हैं, वेरी नाइस। तो आप सभी लोग आंसर कर रहे हैं, I think आप सबने डी पार्ट आंसर को लगाया है, ज्यादातर बच्चों ने डी पार्ट को लगाया है, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश और हरियाणा, सिंध, बलूचिस्तान। तो काफी विस्तृत क्षेत्रफल में सिंधु सभ्यता थी। अगर आप सिंधु सभ्यता का विस्तार देखें तो उत्तर में मांडा से लेकर, मांडा कश्मीर में है, दक्षिण में दाइमाबाद, दाइमाबाद महाराष्ट्र में है, पश्चिम में सुतका गेंडोर, सुतका गेंडोर बलूचिस्तान में है, पूर्व में आलमगीरपुर, बच्चों आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश के मेरठ में है। इतने विशाल क्षेत्रफल में यह सभ्यता फैली है। तो कुल मिला के India के कई राज्य को कवर करता है। इसके अलावा पाकिस्तान का सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब प्रांत भी कवर करता है। सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब पाकिस्तान में और India में अधिकतर स्टेट को कवर करता है। यह सभ्यता त्रिभुज आकार में फैली है।
चलिए बच्चों, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपकी स्क्रीन पर यह रहा। खैर, ये हमारे, इनको हम हार्टिस्ट कांग्रेचुलेशन करते हैं। ब्रजेश कुमार शुक्ला हैं। ये भी यूपी ट्रिपल एस सी पेट का एग्ज़ाम हुआ था, उसमें इन्होंने 99.12 परसेंट स्कोर किया है। तो यूपी ट्रिपल एस सी पेट को क्वालिफाई करने वाले ये टॉप रैंकर्स में हैं और ऐसे तमाम बच्चे हैं, आपको दिखाते चलेंगे। अगला question, where have the remains of horse found in the Indus valley civilization? Sindhu सभ्यता में घोड़े, सिंधु सभ्यता में घोड़े का प्रमाण कहाँ से मिलता है? सिंधु सभ्यता में घोड़े का प्रमाण बच्चों कहाँ से मिला है, ये आपको बताना है। सिंधु सभ्यता में घोड़े का प्रमाण कहाँ से मिला है? ऑप्शन देखें और बताएँ। चलिए ऑप्शन आप देखकर बताएँ। सर आज कौन सी क्लास है बच्चे? हिस्ट्री की क्लास है ये। हिस्ट्री में सिंधु सभ्यता के बारे में पढ़ा रहे हैं। सैनी एग्रीकल्चर सी पार्ट बता रहे हैं, रेना साहू डी पार्ट बता रहे हैं और कोमल मित्तल डी पार्ट बता रहे हैं। वेरी नाइस। तो सिंधु सभ्यता में घोड़े, घोड़े के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो आप सभी लोग बता रहे हैं, लेकिन बच्चे इसमें अगर आंसर देखें तो ए पार्ट करेक्ट है, सुरकोटडा। तो बच्चे सुरकोटडा से मिला है घोड़े का कंकाल, अगर आप देखें तो सुरकोटडा से मिला है। ठीक है, शायद आप लोग कर नहीं पाए हैं। घोड़े का कंकाल सुरकोटडा से मिला है। तो ये आप आंसर लगाएँगे बच्चों ए पार्ट। और अगर आपसे पूछा जाए सुरकोटडा कहाँ है, तो यह गुजरात में है। आज की डेट में सुरकोटडा गुजरात में है। बनवाली बच्चे ये हरियाणा में है। सिंधु सभ्यता का स्थल है हरियाणा में। और आप देखें लोथल, यह भी गुजरात में है, लोथल भी गुजरात में है। और बच्चों कालीबंगा यह राजस्थान में है, आप सभी जानते हैं यह स्थल राजस्थान में है। अगर आपसे क्वेश्चन पुटअप किया जाए कि सिंधु सभ्यता में घोड़े का कंकाल कहाँ से मिला है, सुरकोटडा में। लेकिन आपको बता दें कि सिंधु सभ्यता के लोग घोड़े और लोहे से अपरिचित थे। वे घोड़े और लोहे से अपरिचित थे। घोड़े और लोहे का प्रयोग India में सबसे पहले आर्यों ने, आर्य लोगों ने किया है। आर्य लोग कहाँ से आए थे बच्चे? आर्य लोग मध्य एशिया से भारत में आए थे। तो Aryans came to India from Central Asia. इन्होंने India में हॉर्स का प्रयोग किया है। इन्होंने बच्चों India में आयरन का प्रयोग किया है। सिंधु सभ्यता के लोग द्रविड़ थे, वे लोग घोड़े और लोहे के प्रयोग से अपरिचित थे। आर्यों ने India में घोड़े और लोहे का प्रयोग किया था। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ले आते हैं बच्चों, ये रहा। चलिए जल्दी से बताएँ, आपके स्क्रीन पर ये क्वेश्चन आ गया बच्चे।
सिंधु घाटी स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? अभी अभी किए थे हम लोग, अभी अभी किए थे जस्ट। सुरेश वर्मा ए पार्ट बता रहे हैं, सौम्या ए पार्ट बता रही हैं, वाह क्या बात है। रीना वेरी नाइस, अरे वाह, कविता, मनीषा, प्रेरणा, सभी लोग अच्छे आंसर्स बता रहे हैं, लेकिन कुछ लोग बच्चे गलत बता रहे हैं। सिंधु सभ्यता के बारे में पोस्ट कह रहा है कि सिंधु सभ्यता में ये कालीबंगा स्थान कहाँ पर स्थित है, तो ये आपको बताना है बच्चे। कालीबंगा ये अभी हमने आपको बताया था, ये राजस्थान में है। सिंधु सभ्यता का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्थल है, राजस्थान में है, और यहाँ से सिंधु सभ्यता के तमाम प्रमाण मिले हैं। कालीबंगा से मिट्टी के खिलौने मिले हैं, कालीबंगा से हल से खेती का प्रमाण मिला है। बच्चों हल, हल से खेती का प्रमाण कालीबंगा से मिला है। अब देखिए आप कहोगे हल का निशान इतने लंबे समय तक कैसे पड़ा था, तो हम आपको बताएं कि हल चलाने का प्रमाण कालीबंगा से मिला है। अगर आप इंग्लिश पढ़े हो तो फरोज, मार का फरोश, फरोज माने कूण के निशान जिसमें फसल बोते थे। तो इस तरह से ए पार्ट करेक्ट है बच्चों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। तो बच्चे आइए और आंसर क्वेश्चन पढ़ के आंसर फटाफट बताइए। देखिए निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग, किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा सभ्यता के लोग हड़प्पा काल की मुद्राओं में मुख्य रूप से किया गया है? किस पदार्थ का प्रयोग? चलिए कविता गलती से कोई बात नहीं बच्चे, देखिए आप अटेम्प्ट करेंगे तभी पता चलेगा। प्रेरणा बी पार्ट बता रही हैं, ओके। अ, सैनी ए पार्ट बता रहे हैं, गुड। तो आपको ये बताना बच्चे, सिंधु सभ्यता में, अ, भगवान बिष्ट, सौम्या बी पार्ट बता रहे हैं लोग। चलिए बहुत बढ़िया आप लोग कर रहे हैं, भगवान बिष्ट जो है बी पार्ट को बता रहे हैं, ठीक है। तो आइए हम आपको यहाँ देखते हैं क्वेश्चन। तो इसमें आप देखिए इंग्लिश में हम पढ़ देते हैं कि which of the following, which of the following materials was mainly used to manufacture the coins of the Harappan period. Harappa काल में किस धातु का सिक्का बनाते थे? हिंदी में दिया बच्चे सिलखड़ी यानी स्टेटाइट, बी में कांस्य, कांस्य माने ब्रॉन्ज, सी में तांबा है, ये तांबा याद रखिएगा तांबा, और डी में है लोहा। तो I think ज्यादातर बच्चों ने ए पार्ट को आंसर बताया है, यानी सिलखड़ी। सिलखड़ी मिट्टी होती है जो कुम्हार यूज करता है।
यानी कुम्हार की मिट्टी अगर आप देखें तो बिल्कुल रौंद करके एकदम उसको टाइट कर देता है और इतना बढ़िया सामान बनाता है तो सिलखड़ी थोड़ा सा टाइट होता है, उससे ये सिक्के बनाते थे। लेकिन आप जानते हैं मिट्टी का सिक्का वास्तव में सिक्का नहीं माना जाता है। सिक्का मेटल का हो तभी उसको ऐतिहासिक मानते हैं। और India में सबसे पहला सिक्का अगर आपसे पूछा जाए तो बच्चों ये पहला सिक्का हम आपको बता रहे हैं, Indian punch marked coins, Indian punch marked coins, यह भारत का पहला सिक्का था। इसको हिंदी में कहते हैं भारतीय आहत मुद्राएं, भारतीय आहत मुद्राएं। यह सिल्वर का बना था, चांदी धातु का था और यह भारत में बना बच्चों पहला सिक्का यही है और पांचवी शताब्दी बीसी का है। लेकिन किस किंग ने चलाया था यह पता नहीं है। फर्स्ट कॉइन्स ऑफ India अगर आपसे पूछा जाए तो आप सिल्वर धातु का बना हुआ इंडियन पंच मार्क्ड कॉइन्स लगाइएगा। This is very important. वैसे बाद में चलकर तमाम सिक्के चले हैं, लेकिन first coins in India Indian punch marked coins है बच्चों। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, तो आप देखें अगले क्वेश्चन की तरफ ले आए हैं आपको। जल्दी से आप लोग बताएं, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? Harappan era was in which period? Good afternoon बच्चे। सैनी एग्रीकल्चर मिट्टी के मोहरें, मिट्टी की मोहरें तो ठीक है। सुरेश वर्मा सी पार्ट बता रहे हैं, मनीष सी पार्ट बता रहे हैं, ओके। तो बच्चे आइए हम डिस्कस कर लेते हैं कि what era was the Harappan civilization. Harappan सभ्यता किस काल में आई थी, यह बेहद इंपॉर्टेंट है। तो ब्रॉन्ज एज यानी कांस्य काल में थी, या बच्चे ब्रॉन्ज में थी, ब्रॉन्ज में यानी कांस्य काल में थी, या फिर नौ पाषाण काल में थी, या पुरा पाषाण काल में थी, या लौह युग में थी। तो ऑप्शन ए पार्ट करेक्ट है। हिंदी में इसको कहते हैं कांस्य काल, इंग्लिश में कहते हैं ब्रॉन्ज एज। सिंधु सभ्यता ब्रॉन्ज एज की सभ्यता थी बच्चों, यह सभ्यता ब्रॉन्ज एज में आई थी, यानी कांसे का प्रयोग बड़े लार्ज स्केल पर हुआ जा, हुआ करता था। आप शायद पढ़े हो मोहनजोदड़ो से कांस्य निर्मित नर्तकी की मूर्ति मिली है। ये नर्तकी की मूर्ति जो है कांस्य की है, नर्तकी की मूर्ति ये मोहनजोदड़ो से मिली है। और बच्चों ये कांस्य निर्मित है, यानी ब्रॉन्ज की बनी हुई है, बेहद इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको ब्रॉन्ज एज के थर्ड फेज में रखा गया है। चलिए बच्चों नेक्स्ट अगला आप देखें, ये रहा आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन का देखें क्वेश्चन बच्चे, what was the main occupation of the people of Indus Valley Civilization? Sindhu सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? कई बार ये प्रश्न पुटअप किया गया है। सिंधु सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? गुड आफ्टरनून बच्चे, रीना साहू डी बता रही हैं, सौम्या डी, कोमल मित्तल डी बता रही हैं, रजिया डी बता रही हैं, शिखा सी बता रही हैं, सुरेश वर्मा सी पार्ट बता रहे हैं, कविता सी पार्ट बता रही हैं। ओके बच्चों, चलिए हम आंसर देखते हैं। अनिलम एट का डी बता रही हैं। ओके, तो आइए आंसर देखते हैं बच्चों। अब देखिए, <clears throat> सिंधु सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय बच्चों व्यापार था। Trade was the main occupation. Maximum trade इनका सिंधु सभ्यता के लोगों का किसके साथ होता था? मेसोपोटामिया के लोगों के साथ। तो इनका मुख्य व्यवसाय व्यापार था। व्यापार वस्तु विनिमय पर निर्भर था, वस्तु के बदले वस्तु व्यापार होता था। जैसे चावल दे दिया, गेहूं ले लिया, सरसों दे दिया, तिलहन ले लिया, ऐसे दो किलो चावल दे दिया, एक किलो पालक ले लिया, तो वस्तु विनिमय पर व्यापार था, वस्तु के बदले वस्तु। और मैक्सिमम ट्रेड इनका अगर आपसे पूछा जाए तो मेसोपोटामिया से होता था। बच्चों देखो, सिंधु सभ्यता एक अर्बन सिविलाइजेशन थी। सिंधु सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। नगरीय सभ्यता में व्यापार को प्रिफर किया जाता था। अगर ग्रामीण सभ्यता होती, गांव की सभ्यता होती तो कृषि पर डिपेंड था। रूरल सिविलाइजेशन होती तो एग्रीकल्चर मेन होता है। अर्बन सिविलाइजेशन होता है तो व्यापार मेन होता है। इसलिए सिंधु सभ्यता it was an urban civilization, यह एक नगरीय सभ्यता थी। गांव में नहीं, शहर में रहते थे, शहरों जैसी सारी व्यवस्था थी। इस तरह व्यापार इनका मुख्य व्यवसाय था। न दिया हो, याद रखिएगा, अगर न दिया हो तो आप दूसरा मुख्य व्यवसाय कृषि लगाइएगा, यानी एग्रीकल्चर, ये इनका दूसरा मुख्य व्यवसाय था। लेकिन अगर फर्स्ट दिया हो तो फर्स्ट ट्रेड लगाइएगा, न दिया हो तब कृषि लगाइएगा। ठीक है बच्चों। बाकी पशुपालन अगर आपसे पूछा जाए किस समय हुआ था तो मेसो मेसोपोटामिया में तो होता ही था। सिंधु सभ्यता के पहले India में भी पशुपालन होने लगा था। कुत्ते को पहला पालतू India में बनाया था। Dogs were the first pet animal. India में कुत्ते को पालतू बनाया था। और मध्य पाषाण काल में शिकार करते थे, पूरा पाषाण काल में पूरा पाषाण काल के लोग शिकार करते थे, मध्य पाषाण काल के लोग पशुपालन करते थे, सिंधु सभ्यता के लोग व्यापार करते थे, कृषि भी करते थे। चलिए अगला क्वेश्चन आप देखें।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बच्चों ये रहा, देखें। हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। क्या थे बच्चे? हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। ऑप्शन दिए हैं ए ग्रामीण थे, बी शहरी थे, सी ययावर यानी खाना बदोश यानी नोमैड या जनजातीय लोग थे। तो सिंधु सभ्यता के लोग कैसे थे? आप बता सकते हैं बच्चों, सिंधु सभ्यता के लोग किस तरह के लोग थे? तो देखते हैं आपके आंसर्स क्या हैं। सौम्या बी पार्ट बता रही हैं, कोमल मित्तल बी पार्ट बता रही हैं, ओके। शिखा सिंह डी बता रही हैं, विजया लक्ष्मी बी बता रही हैं, ओके। मनीष ए बता रहे हैं। तो आइए हम आंसर चेक कर लेते हैं और बच्चे आंसर आप लगाएँगे। मनीष ए बता रहे हैं, तो बच्चे आपको आंसर, सही आंसर आपको लगाना है बच्चे, तो आप बी लगाइएगा। सिंधु सभ्यता के लोग शहर में रहते थे, अभी आपको बताए थे यह एक अर्बन सिविलाइजेशन थी। अर्बन माने शहरी सभ्यता थी, गाँव में नहीं रहते थे, शहरों में रहते थे। शहरों जैसी सारी व्यवस्था थी, सड़कें कच्ची थी, सड़कों के किनारे वी आकार की नालियाँ पक्की ईंट की बनी थी, नालियों को ढका गया था, नालियों में सीवर सिस्टम था, तो नालियाँ ढकी थी, नालियों में सीवर सिस्टम था, नालियों के किनारे कूड़ेदान बने थे, नालियों के किनारे कूड़ेदान बने थे, सफाई की उचित व्यवस्था थी। तो अगर आपसे पूछा जाए बच्चे, सिंधु सभ्यता एक अर्बन सिविलाइजेशन थी, नगरीय सभ्यता थी, ठीक है। वैदिक सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी, सिंधु सभ्यता नगरीय सभ्यता थी, शहर में रहते थे, शहरों जैसी सारी व्यवस्था थी इनके पास। चलिए बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपके स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका कमेंट चाहते हैं, देखते हैं आपने क्या किया बच्चे। तो चलिए आप सभी के आंसर आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ में आप देखें, सिंधु सभ्यता के घर किससे बने थे? बच्चों ये बताना है कि इनके घर किस चीज से बने थे। ऑप्शन ए ईंट से, ऑप्शन बी बाँस से, ऑप्शन सी पत्थर से, ऑप्शन डी लकड़ी से। तो प्रियंका टेंथ का ए बता रही हैं, ओके। सुलेखा आप ए बता रही हैं, मनीष ए बता रहे हैं, सौम्या ए बता रही हैं, रीना ए बता रही हैं, विजय लक्ष्मी ए बता रही हैं, रजिया आप भी बता रही हैं, okay. From to me C बता रहे हैं। तो बच्चे देखिए, सिंधु सभ्यता में पक्के मकान थे, तो पक्के मकान किसके बनते हैं? कविता ये बता रही हैं। तो अधिकतर बच्चों ने जो ए बताए हैं उनके आंसर सही है, वेरी नाइस। कविता आपने ए बताया और भी बच्चे ए बताए हैं, तो ए पार्ट करेक्ट है बच्चों।
ये आंसर करेक्ट है, यानी ब्रिक। ईंट का प्रयोग मकान बनाने के लिए किया गया है। कैसी ईंट का प्रयोग किया बच्चों? पक्की ईंट का प्रयोग किया है। कच्ची ईंट का प्रयोग भी होता था, लेकिन बड़ी संख्या में पक्की ईंट का प्रयोग किया गया है। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो के मकान पक्की ईंट के बने, क्योंकि यहाँ मानसून खूब आता था। बारिश की वजह से हड़प्पा, मोहनजोदड़ो के मकान कई कई बार नष्ट हो चुके थे। नष्ट हुए मकान के ऊपर सिल्ट जमा हो जाता था और ये लोग पुनः मकान उसी पर बना लेते थे। तो आंसर टेंथ का बच्चे ए पार्ट, ईंट से दीवार जोड़ते थे। ईंट कैसे जोड़ते थे? मड का प्रयोग करते थे और फिर ऊपर लकड़ी बिछा देते थे, फिर उसके बाद घास फूस डाल देते थे, मिट्टी का मोटा लेप लगा देते थे, परनाले के द्वारा पानी नाली में गिराते थे। तो इनके मकान पक्की ईंट के बने थे, यही लगाना है आपको। Houses were built with baked bricks, some houses were baked bricks, लेकिन सम हाउसेस बर्न्ट ब्रिक्स से बने थे, पक्की ईंट से बने थे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आपको लिए चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया है और आप इस प्रश्न को पढ़कर आप बताइए। चलिए बच्चे, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? हड़प्पा के लोग किस वस्तु के उत्पादन में सबसे पहले थे बच्चे, तो बताइए। ऑप्शन ए मुद्राएं, ऑप्शन बी में दिया है कांसे, कांसे के औजार, सी में दिया है कपास, डी में दिया है जौ। चलिए सुलेखा बी बता रही हैं, फ्रॉम मी टू सी बता रहे हैं, सैनी एग्रीकल्चर डी बता रहे हैं, शैलेंद्र भट्ट बी बता रहे हैं, okay very nice. Reena D बता रही हैं, बी बता रही हैं, और बहुत सारे बच्चे, क्या बात, सत्येंद्र सी बता रहे हैं, भगवंत बिष्ट जो है डी बता रहे हैं, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। तो बच्चे आप सभी को आंसर की तरफ ले चलते हैं, आइए देखते हैं आंसर क्या है। तो बच्चे देखिए, इसका आंसर अगर आपसे पूछा जाए कि Harappan were the first produce, Harappa के लोग सबसे पहले सबसे ज्यादा किस वस्तु का प्रोडक्शन करते थे, तो जो बच्चों ने सी आंसर बताया है, सी पार्ट जिन बच्चों ने आंसर बताया यानी cotton, cotton is correct answer. पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु सभ्यता के लोग कॉटन का यानी कपास का उत्पादन सबसे पहले किए। सूती वस्त्र का प्रयोग वर्ल्ड में सबसे पहले सिंधु सभ्यता की देन है। So this is very important. Sindhu सभ्यता में कपास का उत्पादन सबसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन में हुआ है। और मेसोपोटामिया के लोग कॉटन को सिंडोम के नाम से पुकारते थे, सिंडोम यानी सिंधु सभ्यता से उत्पादित वस्तु।
बाकी अगर आपको बताएं तो इनके यहाँ पहनने के लिए तीन कपड़े यूज किए जाते थे, अपर लोअर पर कोट, अपर लोअर पर कोट, और सूती और ऊनी कपड़ों का प्रयोग किया जाता था। सिले हुए, कढ़ाई किए हुए, बुने हुए कपड़ों का प्रयोग करते थे। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर ले चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखें आपकी स्क्रीन पर, ये भी हमारे स्टूडेंट हैं, इनको भी कांग्रेचुलेशंस, इन्होंने भी 98.96% लाए हैं यूपी ट्रिपल एस सी में, जो अभी हाल फिलहाल में रिजल्ट आया है। आइए बच्चों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपकी स्क्रीन पर है, देखते हैं ट्वेल्थ नंबर में क्या आंसर है बच्चे। निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन थे? ऑप्शन बच्चे, A sir John Marshall, B R D Banerjee, C E Cunningham, D Dayaram Sahni. तो प्रियंका, अरे वाह, शिखा, सभी के आंसर बड़ी तेजी से आ रहे हैं बच्चे, पढ़ नहीं पा रहा हूं, माफ करिएगा। भगवंत विष्ट डी पार्ट बता रहे हैं, लेकिन आप सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। प्रियंका भी बता रहे हैं, सैनी आंसर, आंसर बता देते हैं बच्चे, रजिया डी पार्ट बता रही हैं। तो चलिए हम आपको आंसर की तरफ ले चलते हैं। अब देखिए इसमें हड़प्पा सभ्यता की खोज अगर आप देखें तो बच्चे 1921 में, यानी 1921 में इन्होंने 1921 में हड़प्पा की खुदाई कराई थी। तो Harappa was the first Indus site which was excavated first time. यही आप आंसर लगाइएगा, यानी आंसर डी पार्ट करेक्ट होगा बच्चों, दयाराम साहनी, इन्हीं को लगाइएगा। इन्होंने 1921 में हड़प्पा की खुदाई कराई थी। हड़प्पा का मीनिंग होता है food for, food for lord Shiva, भगवान शिव का भोजन। हर माने शिवा, यूपी माने भोजन। हड़प्पा पंजाबी शब्द है। आज की डेट में हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब के साहिवाल जिले में है। रावी नदी के बाईं तट पर बसा था ये प्लेस। यही पहला प्लेस है जिसकी खुदाई दयाराम साहनी ने कराई थी। दयाराम साहनी आर्कियोलॉजिस्ट थे, पुरातत्ववेत्ता थे। और आपको बताएं कि आर डी बनर्जी जो थे ना, ये इन्होंने मोहनजोदड़ो की खुदाई कराई थी। दूसरा सिंधु स्थल है मोहनजोदड़ो। तो बच्चे इसकी खुदाई 1922 में इस प्लेस की खुदाई आर डी बनर्जी ने कराई थी। बाकी सर जॉन मार्शल इस समय पुरातत्व विभाग के निर्देशक थे, यानी जिस समय लोग खुदाई करा रहे थे ना, उसके निर्देशक सर जॉन मार्शल थे।
अलेक्जेंडर कनिंघम, इन्होंने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India का गठन 1961 में किया था। एएसआई की स्थापना ए कनिंघम ने किया था, लेकिन जिस समय खुदाई स्टार्ट हुआ उस समय सर जॉन मार्शल डायरेक्टर थे। आर डी बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खुदाई 1922 में कराई। दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खुदाई 1921 में कराई। Alexander Cunningham ASI archaeological survey यानी पुरातत्व विभाग की स्थापना किया था। तो बच्चे डी पार्ट आंसर करेक्ट है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और आपके ऑप्शंस देखते हैं क्या हैं। आपके ऑप्शंस तो आपके सामने हैं। सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर यानी बंदरगाह कौन सा था? ए पत्तन का मतलब बच्चे आप जानते हैं, पत्तन का मतलब बंदरगाह होता है, पत्तन का मतलब पोर्ट होता है। ए में कालीबंगा दिया है, बी में लोथल दिया है, सी में रोपण दिया है, डी में मोहनजोदड़ो दिया है बच्चों। ट्वेल्थ का नीलम डी बताया था आपने, चलिए थर्टींथ का बताइए बच्चों। प्रियंका बी बता रही हैं, सैनी सी बता रही हैं, ओके। शिखा डी बता रही हैं, प्रेरणा डी बता रही हैं, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया बच्चे। तो I think आप सभी को पता है। चलिए रजिया ए बता रही हैं, okay very nice. Shweta Arya D बता रही हैं, क्या बात है। विजय लक्ष्मी वर्मा थैंक यू बच्चे, थैंक यू, वेरी नाइस। बता बच्चे कुछ पूछना हो तो, क्वेश्चन अगर पूछना हो तो बताओ जल्दी से आप लोगों को। विजय लक्ष्मी बी बता रही हैं, ओके चलिए ठीक है बच्चों। तो इस तरह से प्रियंका बी बता रही हैं, ओके। अब देखिए इसका आंसर आप लोग लगाएंगे बी पार्ट जिन बच्चों ने बताया है बी पार्ट, यानी बी पार्ट करेक्ट आंसर है बच्चों। लोथल ये गुजरात में है, आज की डेट में गुजरात में, और ये भोगवा नदी के तट पर था, भोगवा नदी के तट पर था बच्चों, ये भोगवा नदी के तट पर था, ठीक है। बाकी कालीबंगा तो आपको बताए हैं राजस्थान में, राजस्थान में था। गुजरात में लोथल है, रोपण पंजाब में है, भारत के पंजाब में है बच्चों। मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो यह सिंध प्रांत में है, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में बच्चों। तो चलें आगे की तरफ बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग, सिंधु घाटी के लोग, बताएं बच्चों, सिंधु घाटी के लोग परिचित थे या खोज कहां पर हुआ था? Discovery of scales has proved that the people of the Indus Valley were familiar with the measurement and weighing. यानी नाप तोल के बटखरों से सिंधु सभ्यता के लोग परिचित थे। सिंधु सभ्यता के लोग नाप तोल के बाट बटखरों से परिचित थे।
तो प्रेरणा भी बता रही हैं, प्रियंका Yadav डी बता रही हैं, सैनी सी बता रही हैं, ओके, रजिया सी बता रही हैं, वेरी नाइस, रीना, शिखा। तो बच्चे पैमाने की खोज यानी नाप तोल के बटखरे की खोज अगर आप देखें तो लोथल से मिला है। सबसे पहले नाप तोल के बाट बटखरे लोथल से मिला है। बाकी तो सब जगह से मिला है, लेकिन यहाँ से नापने तोलने के बाट बटखरे मिले हैं। तराजू का पलड़ा जानते हैं ना, तराजू, तराजू का पलड़ा मिला है जिससे ये नाप तोल करते थे। और ज्यादातर ये लोग जैसे है आठ, सोलह, बत्तीस, चौसठ, इसी रेशियो में लोग नाप तोल करते थे, जस्ट डबल करते जाते थे। आठ, सोलह, बत्तीस, चौसठ, इसी रेशियो में लोग नाप तोल करते थे बच्चों। ठीक है, सबसे पहले लोथल से मिला है। लोथल से बंदरगाह का भी अवशेष मिला है ना, अभी पीछे किए थे आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन आप देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे आपकी स्क्रीन पर है, हड़प्पा कालीन समाज। अब आप देखिए हड़प्पा के समय में समाज, हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? हड़प्पा सभ्यता में समाज किस वर्ग में डिवाइड था? तो आइए देखते हैं आप सभी के आंसर। सैनी ए सी बता रही हैं, प्रियंका भी बता रही हैं, ओके वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। ओके प्रियंका भी बता रही हैं। तो चलिए देखते हैं बच्चे। देखिए इसमें ए में दिया है शिकारी, शिकारी, पुजारी, किसान और क्षत्रिय। बी में दिया है बच्चों विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक। सी में दिया बच्चों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र। डी में दिया है राजा, पुरोहित, सैनिक और शूद्र। तो अगर आप देखें तो डी बी वाला आंसर जिन्होंने बताया बच्चों, बी पार्ट करेक्ट है, अर्थात scholars, warriors, trader, workers. Sindhu सभ्यता में समाज जो था विद्वानों में बटा था, जिसको पुरोहित कहते थे, वॉरियर में बटा था, योद्धा कहते थे, ट्रेडर्स यानी व्यापारी को कहते थे, और बच्चे श्रमिक माने लेबर क्लास के लोग कहते थे। तो इस तरह से आंसर आप बी पार्ट लगाइए, क्योंकि कास्ट सिस्टम नहीं था। ये जो कास्ट सिस्टम दिया है ये वाला सी पार्ट में, यह वैदिक सभ्यता में आई थी। कास्ट सिस्टम यह वैदिक कल्चर में आया था बच्चों, यानी वैदिक संस्कृति के समय जाति प्रथा आई थी।
और वैदिक संस्कृति सिंधु सभ्यता के बाद आया था, जिसमें ऋग्वेद के दसवें मंडल में कहा गया है कि ब्राह्मणों मुखमासीत बाहुराजन्य कृत उरुस्तदस यदवैश पदव्याम शूद्रो जायते। अर्थात ब्रह्मा के मुख से ब्राह्मण पैदा हुए, ब्रह्मा के बाजुओं से क्षत्रिय पैदा हुआ, ब्रह्मा के थाई से वैश्य पैदा हुआ, ब्रह्मा के पैरों से शूद्र पैदा हुआ। इन चार जातियों का ज़िक्र पहली बार ऋग्वेद के टेंथ मंडल पुरुष सूक्त में है बच्चों। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और नेक्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। What was the most appropriate name of Indus Valley Civilization? Sindhu सभ्यता का सबसे उचित नाम क्या है? सिंधु सभ्यता का सबसे उपयुक्त नाम क्या है बच्चों? अरे वाह, क्या बात है। Saini agriculture C, from Reena बता रही हैं A, Vijay Lakshmi A, Saumya Gaur C, okay, Shikha A, Prerna C, Priyanka C, वाह क्या बात है। सो बच्चों, ओके, प्रियंका सुलेख सुलेखा सी बता रही हैं, मनीष सी बता रहे हैं। चलिए मनीष जी आगे बढ़ते हैं। पवन सी बता रहे हैं, ओके ओके बच्चे पवन। चलिए रजिया सी बता रही हैं। आइए आंसर चेक कर लेते हैं। तो सबसे उपयुक्त नाम यानी which is most appropriate name, तो सिंधु सभ्यता में हड़प्पा, यानी ए पार्ट जो है बच्चे, ए वाला हड़प्पा सभ्यता, यह सबसे पहला नाम है। और इस सभ्यता का पहला नाम इसलिए दिया गया क्योंकि सिंधु सभ्यता में हड़प्पा प्रथम स्थल था जिसकी खुदाई सबसे पहले हुई थी बच्चों, इसलिए अन्य प्लेस के बारे में पता नहीं था, इसलिए इसको हड़प्पा सभ्यता कहा गया है। तो बच्चे I think आप समझ गए होंगे हड़प्पा सभ्यता का नाम हड़प्पा क्यों पड़ा, क्योंकि हड़प्पा प्रथम सिंधु स्थल था, इसलिए इसका नाम हड़प्पा सभ्यता पड़ा है। ठीक है, तो बच्चे I think आज हमने 16 क्लास आपको कराए हैं, ठीक है ना। हाँ प्रियंका आप बहुत सही बता रहे हो, आप, आपके भी सही, सारे बच्चे लगभग सही हैं भाई। देखो थोड़ा सा तो गलत होगा ही ना, यह है कि काफी बच्चों ने सही बता रहे हैं, लगभग सत्तर परसेंट बच्चों का आंसर सही हो रहा है, किसी का कोई आंसर गलत हो जा रहा है, किसी का कोई और आंसर गलत हो जा रहा है, ज्यादा नहीं है, इतना तो चल जाएगा। इसे लगता है कि आप लोग पढ़ाई किए हो ढंग से, है ना, आप लोग पढ़ रहे हैं ढंग से।
आज की क्लास फ़र्स्ट क्लास है। हाँ बिल्कुल बच्चे, सुलेखा सुलेखा फ़र्स्ट क्लास थी Komal Mittal, good class sir, thank you बच्चे, thank you, thanks a lot. सभी ने बड़ा बढ़िया ढंग से पढ़े हो। अच्छा इसमें कुल क्वेश्चन तीस बत्तीस क्वेश्चन है। अगली क्लास में सोलह क्वेश्चन के बाद हम आपको कराएँगे, ठीक है ना? ओके बच्चों, चलिए ठीक है, thank you, thank you, thank you Saini, Shikha, thank you, Kavita, okay. चलिए बच्चे। <clears throat>